दोस्तों कैसे हो आप लोग यार, मैं आप सभी को वेलकम करता हूँ आपके favourite YouTube channel JR tutorials में, और मैं आपका फेवरेट टीचर गौरव मुंद्रा हूँ कि नहीं। वहाँ पे एक बच्चा कह रहा है सर काई के फेवरेट यार, आते हो पढ़ाने लग जाते हो यार, क्या करूँ मैं तो मजबूर हूँ यहाँ पे। लेकिन अगर आप मेरे से बात करना चाहते हो तो आप लोग मुझे Instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो यार। मेरा जो इंस्टा आईडी है क्या था पहले खुद तो याद कर लूँ, हाँ हाँ यार गोल्डी मुंद्रा अंडरस्कोर, ठीक है, तो आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं वहाँ पे। तो चलो यार फिलहाल ये सब तो बात की बात है, लेकिन दोस्तों आज हम है लेक्चर सिक्स पे, वो भी sp के, और यार यहाँ पे हमने लेक्चर फाइव को बहुत अच्छी तरह से एंड किया था और काफी कंपनी का एक हमें आइडिया ले लिया था, आराम से भाई, ठीक है, हमने काफी अच्छा आइडिया ले लिया था, लिया था कि नहीं, बिल्कुल ना दोस्तों। लेकिन वो टॉपिक खत्म नहीं हुआ है, वो लेसन खत्म नहीं हुआ है, लेकिन जो लेसन है ना दोस्तों आज खत्म कर देंगे हम, टेंशन ना लो। देखो यार आज हम सीखने वाले टाइप्स ऑफ कंपनीज, लेकिन अब कोई बच्चा है सर मैं तो यार गलती से लगता है मैंने फोर्थ और फिफ्थ लेक्चर मिस कर दिया, तो सर क्या मैं सिक्स्थ देखूं? नहीं मेरे भाई, फटाफट पहले भाग लेक्चर नंबर फोर्थ और फिफ्थ पहले देखना, फिर ही इस पे आना, ठीक है। और लेसन नंबर वन तो आपने कंप्लीट कर दिया है, ऐसा मैं समझ के चल रहा हूँ, ठीक है ना दोस्तों। चलो देखो यार भाइयों, आज अपन करने वाले टाइप्स ऑफ कंपनीज के बारे में, आज बहुत सारी नई चीजें सीखोगे तुम लोग। देखो यार यहाँ से यहाँ से स्टार्ट हो रहा है ये टॉपिक आज का, और भाई यहाँ पे खत्म होने वाला है, तो मतलब बहुत कुछ सीखोगे। वहां पे सर कुछ बच्चे कह रहे सर चार्ट देख के तो यार हमने ये सब कुछ कुछ नाम तो पढ़े हैं सर, तो मजा आने वाला लगता है आज के लेक्चर में, बिल्कुल आने वाला है दोस्तों। लेकिन कोई अगर बच्चा पहली बार चैनल पे आया है तो आपको बता दूं हम एजुकेशन रिलेटेड वीडियो डालते हैं, आप पूरा चैनल एक बार चेकआउट कीजिए। हमारे काफी सर जो इतने मेहनत करते हैं, राहुल सर यहाँ के हेड है, तो एक बार चेक कीजिए, पूरा आपको मजा आएगा, ठीक है। साइंस रिलेटेड भी वीडियोस आती है, तो पूरा चैनल चेक करो। और जो पुराने बच्चे यार तुमने तो लाइक कर दिया मुझे मालूम है, और शेयर तो तुम करते ही हो यार, एक बच्चा कह रहा नहीं किया सर, तो जाके कर पहले, ठीक है ठीक है, पहले वीडियो देखना फिर कर देना, ठीक है। तो चलो फिर स्टार्ट कर देना अभी। लेकिन देखो यार स्टार्ट करने से पहले आओ थोड़ा सा एक आइडिया लेते हैं। देखो यार दोस्तों आज अपन इस लेक्चर में ना टाइप्स ऑफ कंपनीज जानेंगे कि एक कंपनी कितने तरह की होती है। एक बच्चा कह रहा है सर कंपनी तो कंपनी होती है, नहीं मेरे भाई, कंपनीज कैसा ना इसे डिवाइड कर रखे उनके as per the needs and requirement, as per the capital. बोल तो क्या बात कर रहे हो सर, हाँ यार आज सीखेंगे ना। देखो यार लास्ट लेक्चर में हमने क्या कहा था, राहुल सर और मैं कंपनी खोलने वाले, प्राइवेट कंपनी पब्लिक कंपनी, कुछ एग्जांपल याद आया तो बस वही आज उस एग्जांपल को हम कनेक्ट करने वाले, कनेक्ट तो नहीं करेंगे लेकिन उस एग्जांपल में हमने जो प्राइवेट कंपनी की बात की थी, जो पब्लिक कंपनी की बात की थी, आज हम उसको एकदम समझने वाले। और देखो यार अब ये जो टॉपिक्स है, कुछ बच्चा कह रहा है सर हमें सब पढ़ना पड़ेगा क्या एकदम डिटेल में? नहीं मेरे भाई, अभी आप कौन से क्लास में हो, इलेवेंथ में हो, तो इलेवेंथ के बेसिस पे आपको सिर्फ और सिर्फ इस टॉपिक का ये जो डोरमेंट कंपनी से कुछ दिख रहा है ना, इसमें सिर्फ आपको पांच लाइन लिख के दिए, लेकिन टेंशन मत लो, तुम्हारा भाई ना यार थोड़े भी समय में मिल गया ना एकदम चमका दूंगा तुम्हें, एकदम मतलब स्टार बना दूंगा तुम लोग, टेंशन मत लो, इसमें से कुछ भी आएगा ना तुम लोग अच्छे से बोल पाओगे। हाँ लेकिन ये होगा, ये जो लेक्चर है लिमिटेड मिनट्स के ही होगा, क्योंकि यार कैसा ना दोस्तों, ये देख रहे हो डोरमेंट कंपनी, ये फॉरेन कंपनी, गवर्नमेंट कंपनी, ये सब पे एक एक लेसन है, तो तुम्हें तो सिर्फ पांच लाख के डेफिनेशन दी है, तो बस वही सीन है ना यार। तो तुम समझो, तुम्हें सिर्फ इंट्रोडक्शन लेना है, इसको डीप में स्टडी नहीं करना है, बट एक अपने दिमाग में एक आइडिया जरूर रखना है इसको पढ़ने से पहले, ठीक है। लेकिन अब देखो यार चलते इस पे, तुम बोलोगे सर आपने ये क्या लिखा है, टू ब्रैकेट बना है, कोई बच्चा ब्रैकेट बोला ना बहुत मारूंगा। देखो यार इसको मैंने रीड करना सिखाया था, क्या है ये, 2, फिलहाल सेक्शन, लेकिन सेक्शन नहीं है, ठीक है। सेक्शन 2, ये क्या ब्रैकेट, सब सेक्शन 68। चले आओ इसको पहले अपन रीड करना सीखते हैं, ठीक है। जैसे दोस्तों ये क्या लिखा है, प्राइवेट कंपनी। प्राइवेट कंपनी समझ रहे हो, नहीं समझ रहे हो, समझा दूंगा, टेंशन ना लो। समझो एक, एक कंपनी है जिसको हम प्राइवेट कंपनी कहते हैं, इसको रीड कैसे करोगे, प्राइवेट कंपनी, ठीक है। अभी अपन उसका समझ रहे हैं। तो प्राइवेट कंपनीज, इसको अपन रीड कैसे करेंगे आप समझते हैं, कैसे रीड करेंगे। Private companies defined, private companies defined under section 2 subsection 68 of the Companies Act 2013, समझे। इसको कैसे रीड करेंगे, पब्लिक कंपनी को, इसका सेक्शन ये है, कैसे रीड करेंगे, पब्लिक कंपनी इज डिफाइंड, मतलब उसको डिफाइन किया गया ना, is defined under section 2 subsection 71 of the Companies Act 2013। Dormant company का यहाँ पे सेक्शन 455 है ना, तो dormant company is defined under the section 455 of the Companies Act 2013। यहाँ पे सेक्शन 8 लिखा है मैंने, सेक्शन 8 यानी कि NPO, non profit organisation. NPO is defined under section 8 subsection under the section 8 of the Companies Act 2013। तो मैं कंफ्यूज कर रहा हूँ, सबसेक्शन यहाँ पे है क्या नहीं ना, तो जबरदस्ती क्यों लगाना है, सबसेक्शन यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है दोस्तों। तो देखो यार, अब मैं समझता हूँ तुमने यहाँ पे रीडिंग कैसे करनी है वो थोड़ा सा आइडिया लिया। अब लेकिन अब बिना कोई टाइम वेस्ट करे, ये वीडियो लंबा होगा लेकिन आपको देखना है, देखो पूरा समझ जाओगे, टेंशन ना लो ना यार, एक ही वीडियो में पूरा काम हो जाएगा, ठीक है। स्टार्ट कर दे, चलो। On the basis of incorporation, आप चलिए अब बिना कोई टाइम वेस्ट करे अपन वीडियो स्टार्ट टू एंड देखेंगे, आपको भी पूरा देखना है, यहाँ तक अपन खत्म करने वाले थे टाइप्स ऑफ कंपनी के साथ। चलो यार बिना दोस्तों टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। On the basis of incorporation, अब अपन टाइप्स ऑफ कंपनीज पढ़ रहे हैं, जिसमें अपन अभी पढ़ने वाले on the basis of incorporation. दोस्तों ये स्टैट्यूटरी कंपनी अपन स्टार्ट करने वाले। अब ये स्टैट्यूटरी कंपनी आपके मन में दिया होगा सर ये क्या है दोस्तों, ये क्या है ना, ये एक ऐसी कंपनीज है जो गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करती है लोगों के भलाई के लिए, बस बात खत्म, समझे। जैसे कि सर बताओ ना कुछ एक आध एग्जांपल दो। स्पेशल एक्ट, मतलब स्पेशल एक्ट इसको क्यों कहा गया, क्योंकि इसको गवर्नमेंट बना रही है इस कंपनी को तुम्हारे भलाई के लिए, तो मतलब कुछ तो स्पेशल सी बात होगी। जैसे कि आरबीआई, आरबीआई कितना special, Reserve Bank of India Act 1934, इस पे एक अलग से एक्ट है, लेकिन ये बनाया क्यों था दोस्तों, लोगों के भलाई के लिए ना, तो ये एक स्पेशल एक्ट है और इसके लिए इसको स्टैट्यूटरी कंपनी में कन्वर्ट बोला जाता है कि ये एक स्टैट्यूटरी कंपनी है, क्योंकि ये गवर्नमेंट ने बनाया पहली बात, दूसरी बात ये लोगों की भलाई के लिए है, और तीसरी बात ये स्पेशल है, स्पेशल स्पेशल चीजों के लिए। इसमें से स्पेशल क्या है यार, आरबीआई तुम्हें पता ही है आरबीआई क्या करता है, हाँ ना, सीखा तो ही आपने। उसके बाद दोस्तों एलआईसी, अब देखो यार एलआईसी पे ये क्या है, ये लोगों के भलाई के लिए है, तो गवर्नमेंट ने सोचा यार इसको लाया जाए, लेकिन इसके लिए हमें एक स्पेशल एक्ट भी बनाना होगा, नहीं तो लोग इसका मिसयूज कर सकेंगे। जी नहीं दोस्तों, तो यार इसके लिए गवर्नमेंट ने इसको बनाया एलआईसी पे और इसका ही एक स्पेशल सा एक्ट बना दिया, इसलिए इसको स्पेशल एक्ट कहते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट ने बनाया गया है, इतना इंपॉर्टेंट रखता है ये अपने आप में ही, ठीक है दोस्तों। तो आई होप यार आपको फर्स्ट कंसेप्ट तो समझा, इजी था, तुम्हें भी इतना ही है, तुम्हें भी सब इतना ही पढ़ना है, इससे ज्यादा नहीं पढ़ना है, उसकी टेंशन ना लो। जितना भी होगा आगे का, जैसे जैसे तुम बड़े होते जाओगे वैसे वैसे तुम्हें पढ़ना पड़ेगा यार, क्योंकि पता है देखो दोस्तों ये जितने भी कंपनीज है ना यहाँ पे जितने भी लिखा है इन सब पे एक एक लेसन है, तो तुम्हें तो सिर्फ एक इंट्रोडक्शन दिया है, तो सब इंट्रोडक्शन के हिसाब से देखो।
उसके बाद दोस्तों रजिस्टर्ड कंपनी। अब देखो यार, कल मैंने जैसे बात की थी, मैं और राहुल सर एक कंपनी खोलने वाले, तो यार ऐसा हमने सोचा और कंपनी खुल गई, ऐसा तो नहीं होगा ना दोस्तों, हमें गवर्नमेंट के पास जाना पड़ेगा, वहां पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो जे, जैसे ही हम गवर्नमेंट के पास गए, रजिस्ट्रेशन किया, वो हो गई एक रजिस्टर्ड कंपनी, बस सिंपल। पहला हो गया on the basis of incorporation. कुछ समझाने जैसा था नहीं इसमें ज्यादा सा, इजी सा टॉपिक था, इंटरेस्टिंग सा था बिल्कुल, यहाँ पे आपने कुछ नया सीखने को मिला, ठीक है। चलो नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। उसके बाद दोस्तों देखो यार, on the basis of number of members, अब नंबर ऑफ मेंबर्स के बेसिस पे भी कंपनियां बनती हैं। बोलता एक बच्चा कहता है सर कैसे, आओ सीखते हैं। देखो यार इतने से चार्ट में तुम्हें समझा दूंगा पूरा, ठीक है। कैसे देखो, प्राइवेट कंपनी, कल ही मैंने आपसे बात की थी, अगर आपको प्राइवेट कंपनी खोलनी है, एक अकेला इंसान नहीं खोल सकता, उसको मिनिमम दो लोग लगेंगे प्राइवेट कंपनी खोलने के लिए, ठीक है। ये दो लोग में भी क्या वो जनरल पब्लिक से पैसे इकट्ठा कर सकता है? नहीं ना, क्योंकि अगर इकट्ठा करना ही है तुझे पब्लिक से तो पब्लिक कंपनी खोल, क्योंकि प्राइवेट कंपनी का कैसा है, आप आपस में ही लोगों में, आपस के ही लोगों में आप कंपनी खोल रहे हो, आप एक दूसरे को जानते हो या अगर नहीं भी जानते हो, लेकिन वो जो पर्सन है ना वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल का आदमी है, आप उसके साथ ही प्राइवेट कंपनी खोलना चाहोगे ना। तो ये वो कंसेप्ट करना चाहता है जिसमें देखिए अब इसमें ना आप मैक्सिमम 200 मेंबर्स ही रख सकते हो। जैसे ही आपके 201 हुए, आप प्राइवेट कंपनी से हट के पब्लिक कंपनी कंसिडर किया जाओगे। देखो बहुत बड़ी बात कह दी है मैंने, आपको पता है काफी सारी ऐसी कंपनीज होती है जो प्राइवेट से पब्लिक बन चुकी है जबरदस्ती इसके कारण, क्योंकि उनके मेंबर्स ज्यादा हो गए। ध्यान रखना पड़ता है, और ये ध्यान पता कौन देता है, ये कंपनी सेक्रेटरी देता है। कंपनी सेक्रेटरी सीखोगे सीखोगे, टेंशन ना लो। उसके बाद देखो दोस्तों यार यहाँ पे आप समझे इसका मेन मेंबर्स कितने, मिनिमम दो, मैक्सिमम 200। लेकिन दोस्तों जैसे हमने बताया था, अब ये यहाँ पे पब्लिक पैसे नहीं डालती है, ये आपस के ही लोगों में खेलते हैं। अगर आपको पब्लिक से पैसा लेना है, पब्लिक से इन्वेस्टमेंट लेनी है, तो आपको क्या खोलना पड़ेगा, पब्लिक कंपनी, इसलिए तो उसको पब्लिक कंपनी कहते हैं। लेकिन देखो यार दोस्तों ये प्राइवेट है, ये आपस के ही लोगों में बनाते हैं, ये लोग को बाहर के लोगों से मतलब नहीं है। तो मुझे एक बात बताओ, गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस किसमें ज्यादा होगा? अब जैसे ये प्राइवेट कंपनी है, इसमें होगा बिल्कुल, गवर्नमेंट तो इंटरफेयर करने वाली है, लेकिन यहाँ पे तो लोगों का पैसा लगा है ना, पब्लिक कंपनी, और यहाँ पे तो अनलिमिटेड लोग पैसा लगा सकते हैं, तो ऐसे कितने सारे लोग होंगे। तो यही इतने सारे लोगों को बचाने के लिए मे बी गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस थोड़ा सा ज्यादा होगा, ऐसा नहीं है, इंटरफेरेंस तो दोनों में होता है भाई, देखो ऐसी बात नहीं है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा होता है क्योंकि यार लोगों का पैसा लगा है, है ना। अब जैसे दोस्तों यार देखिए प्राइवेट कंपनी जो है ये आपस में ही शेयर बाय एंड सेल कर सकते हैं, लेकिन पब्लिक कंपनी क्या होता है ना यार, ये तो लोगों का पैसा है, आप जितने लोगों को चाहो उनको बाय करो, जितने से चाहिए उनको सही करो, सेल करो, रीसेल करो, रीपर्चेस करो, जो करना है करो। पब्लिक कंपनी। अब मिनिमम पब्लिक कंपनी को खोलने के लिए आपको मिनिमम कितने लोग चाहिए, सात। ये मिनिमम क्राइटेरिया है। अब लोग सर सिर्फ सात ही क्यों चाहिए यार, मैं ऐसा नहीं होता यार, मैं तो पांच लोग के जाऊंगा और रजिस्टर करा के आऊंगा। नहीं मेरे भाई ऐसा नहीं होता, ये एक लॉ है, हम लॉ को चैलेंज नहीं कर सकते, ये कंसेप्ट नहीं है, ये एक लॉ है। अभी तुम बच्चे नहीं हो, अभी आप पता है क्या पढ़ रहे हो, अब तुम लोग लॉ पढ़ रहे हो, जैसा लिखा गया है मान लो, आप इसको चैलेंज नहीं कर सकते, ये वैसी चीज है। अब जैसे सर आप बोलोगे सर मेरे को प्राइवेट कंपनी खोलनी है लेकिन अकेला ही खोलना है मेरे को, और किसी की जरूरत नहीं है मेरे को, ठीक है। तो यही आपकी सोच को, आपकी जो हिम्मत दिखाया आपने, उसको बढ़ाने के लिए ओपीसी का कंसेप्ट आया है। ओपीसी, एक बच्चा कह रहा है वन पर्सन कंपनी, एक बच्चा कह रहा है सर क्या बात कर रहे हो, एक अकेला इंसान कंपनी खोल देगा? जी हाँ दोस्तों, इसमें कैसा ना वन पर्सन कंपनी। अब देखो यार कैसा होता था ना, अगर कोई एक इंसान है उसको लगता था यार मैं अकेला काफी हूँ, क्योंकि यार देखो ना अगर मैं प्राइवेट कंपनी खोलूंगा मेरे दोस्तों में क्या हो पता झगड़ा हो, क्या पता, क्योंकि यार एक पर्सन है उसके पास कैपिटल बहुत है, उसके पास पैसे की कमी नहीं, लेकिन वो चाहता है यार अगर मैं प्राइवेट कंपनी खोलूंगा तो मुझे जबरदस्ती एक इंसान और लगेगा, क्योंकि तुम बताओगे क्योंकि प्राइवेट कंपनी खोलने के लिए मिनिमम क्राइटेरिया कितनी है, दो मेंबर की ना, और यही ओपीसी में मिनिमम क्राइटेरिया कितनी है पता है, एक मेंबर, सिर्फ एक living person. Living person, sir बोलोगे यार लिविंग पर्सन क्यों कह रहे हो? एक ऐसा इंसान जो खुद से काम कर सकता है, जिसकी खुद की आवाज है, जो सारे डिसीजन खुद से ले सकता है। तो एक बच्चा कह रहा है सर ऐसा कौन सा इंसान है जो खुद से काम नहीं कर सकता? पहला कंपनी ना भाई, कंपनी के हाथ पांव कहाँ पे नहीं है ना, तो कोई कंपनी, एक ऑलरेडी कंपनी क्या वो ओपीसी बन सकती है? नहीं ना। लेकिन यही उस कंपनी को अगर कोई सीएस चलाएगा, उसके जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है वो सब चलाएंगे, तब वो बन सकती है कि नहीं? ऑब्वियसली बन सकती है। देखा अपने आप आंसर निकल रहा है। अब देखा दोस्तों ओपीसी, अब कैसा है ना दोस्तों, आप इसमें मेंबर जो है ना वो एक ही रहेगा। एक बच्चा कह रहा है सर बाई चांस समझिए वो मेंबर की डेथ हो गई, जो यहाँ पे मेन पर्सन था वन पर्सन कंपनी जिसके नाम पे कंपनी चल रही है, भाई साहब वही इंसान मर गया, अगर उसकी डेथ हो गई अनफॉर्चुनेटली, है ना, देखो हो सकता है, लेकिन सर इस टाइम पे वो क्या करेगा, क्या कंपनी अपने आप बंद हो जाएगी? नहीं मेरे भाई, वो कैसा होता है ना, जब आप रजिस्टर करते हो ओपीसी को वन पर्सन कंपनी, तो उस टाइम पे आपको एक पर्सन का भी नाम देना पड़ता है, वो एज आपका नॉमिनी वर्क करता है। मतलब बाई चांस मेन ओनर को कुछ हुआ बाई चांस, समझिए बाई चांस, तो उनके जो नॉमिनी होंगे वो बन जाएंगे उसके एक्चुअल ओनर, ठीक है। अब वैसे देखो यार ओपीसी में आपको चाहूँ ना इस पे घंटा बोल सकता हूँ, बहुत सारे आपके मिनट्स वेस्ट कर सकता हूँ, लेकिन आपको उतना है नहीं ना यार, आपका टाइम वेस्ट होगा। मेन बात तो वही घूम फिर के आ जाती है, क्योंकि कैसे ना दोस्तों, अगर आपको पता है ओपीसी पता है कौन खोल सकता है, एक इंडियन रेसिडेंट जो इंडिया में 182 डेज तक रहा है। अब देखो यार ये तुम्हारी बुक में दिया नहीं है, तो बोले सर आपको कैसे आता है? अरे मैं तो सीएस कर रहा हूँ ना, मेरे को तो ये सब सीखना पड़ेगा। अब कोई बच्चा कह रहा है सर मुझे भी सीखना है यार ये सब। देखो यार अभी आप इलेवेंथ में हो, जब आप थोड़ा सा ट्वेल्थ में आओगे आपको इसका थोड़ा सा और डिटेल आएगा। जब आप ग्रेजुएशन आपकी परस्यू करोगे उसमें तो भाई साहब थोड़ा बहुत तो सीख ही जाओगे। और अगर आप कोई स्पेशलाइजेशन करते हो जैसे कंपनी के इस फील्ड में, लॉ की फील्ड में, कंपनी सेक्रेटरी या चार्टर्ड अकाउंटेंट की वाली फील्ड में भी करते हो, तो तुम्हें इसका अच्छा सा डिटेल मिलने वाला है, तो उसकी टेंशन ना लो। अभी आप इलेवेंथ में हो, अभी आप एक बेस क्रिएट कर रहे हो अपना, उस बेस को स्ट्रॉन्ग करो, ठीक है। तो चलो यार आई होप यार यहाँ पे देखो दोस्तों, अब एक बार वापस मेन चार्ट पे आते हैं। अपन ने अब तक कितना सीखा on the basis of incorporation, कोई कोई डाउट नहीं है आई होप, यहाँ पे भी कोई डाउट नहीं। रजिस्टर्ड कंपनी, यार जो रजिस्टर्ड होती है उसको रजिस्टर्ड कंपनी। पर एक बच्चा कह रहा है सर रजिस्टर्ड कौन से लॉ से हमको देखना है, कंपनी पढ़ रहे हैं अपन, कंपनी एक्ट 2013 के आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करते हैं।
On the basis of number of members, private company सीख लिया, पब्लिक कंपनी सीख लिया, ओपीसी सीख लिया। चलिए अब अब हमें क्या सीखना है एक बार देख लेते हैं। अब हम दोस्तों सीखने वाले on the basis of liability of members. Liability समझे ना यार, इतने दो लेक्चर से मैं आपको सीख सीख के सिखा रहा हूँ लिमिटेड लायबिलिटी, अनलिमिटेड लायबिलिटी। आओ थोड़ा सा देखते हैं उसको भी। अब देखो यार, अब यहाँ पे हम और तीन तरह की टाइप्स की कंपनी सीखने वाले हैं। टाइप्स, कंपनी के टाइप्स हैं दोस्तों। अब आओ यहाँ पे कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स, इसको आपको एक एग्जांपल्स के थ्रू समझना है, ठीक है। आपके जो मटेरियल है आपके पास, जो भी जिस बुक से आप रेफर कर रहे हो, आप उसको रीड मारना और ये एग्जाम्पल रीड करना, समझ जाओगे एकदम क्लियर, कोई टेंशन ना लो, ठीक है। तो देखो अब समझो ये तुम हो, तुम लोग जो भी मेरा बच्चा मोबाइल में देख रहा है, ये समझो आप हो, ये ये ठीक है, ये कंपनी है। आपने इस कंपनी का आपको बहुत अच्छा लगा, आप बोले यार मुझे इस कंपनी का पार्ट बनना है, जैसे आप लोग हमारे फैमिली के पार्ट हो वैसे ही आपको इस कंपनी का पार्ट बनना था। आप गए, ठीक है, आप गए, बोले कंपनी वाले दोस्त ये ले, मैं तेरा एक शेयर खरीदना चाहता हूं। कंपनी ने बोला कितने का शेयर है? हमारा एक शेयर दस रुपए का है सर, क्या आपको चाहिए? आप बोले हाँ सर, पार्ट तो बनना ही है। आपने वो शेयर दस रुपए में खरीदा, पर आपने पूरे दस रुपए नहीं दिए, आपने सिर्फ और सिर्फ छह रुपए दिए। एक बच्चा कह रहा है सर चार रुपए डिस्काउंट था क्या? अरे नहीं भाई, डिस्काउंट नहीं था, वो आपसे बाद में लेंगे, ठीक है, इतना समझ रहे हो ना। अब एक बच्चा कह रहा है सर बाद में क्यों लेंगे, मतलब वो लोग एक बार में ही क्यों नहीं देते? देखो यार कंपनी को कैसा है ना, कुछ अर्ली स्टेज है, अर्ली स्टेज में अगर बहुत सारा पैसा ले लिया उनने समझो लोगों से और उनने लॉस कर दिया, तो उनको चुकाना भी तो पड़ेगा वापस, क्यों ना थोड़ा थोड़ा लेकर स्टार्ट तो किया जाए एटलीस्ट कंपनी का काम। ये वो वाला स्टेज है ना यार। देखो अभी कंपनी में डिपेंड करता है, उनको लगता है फिलहाल हमें छह रुपए की नीड है ना, चलो यार इसको भी बेचारे को भी अपना पार्ट बना लेते हैं, बाकी का जो चार बचा ना यार बाद में ले लेंगे, कहाँ ही जाएगा ये, ठीक है। वैसा सिचुएशन यहाँ पे हुआ है। अब ये कंपनी जो है बेचारे, बहुत दुख हो रहा है मेरे को इनको बताने के लिए, आपको बहुत दुख हो रहा है, ये कंपनी जो है ना इसको क्लोज करना पड़ेगा, इसको शट डाउन करना पड़ेगा। बोले सर क्लोज और शट डाउन ये थोड़ा सा अजीब सा वर्ड नहीं लग रहा, मतलब एकदम प्रोफेशनलिज्म वाला साउंड नहीं कर रहा। इसको कहते हैं वाइंड अप। वाइंड अप यानी कि कंपनी को क्लोज कर रहे। अब तुम कभी भी ऐसा सुनते हो क्या यार वो कंपनी पता है वो क्लोज हो गई? नहीं नहीं नहीं, ये तो बच्चे कहते हैं हम अब बड़े हो चुके हैं यार, वो कंपनी पता है वो कंपनी वाइंड अप हो गई। देखा क्या बड़े बच्चे जैसी बात कर दी आपने, कोई आपको देखे यार इस बच्चे को तो काफी पता है। अगर आपके कोई भी सराउंडिंग में कोई भी न्यूज आती है ना कि यार वो कंपनी जो थी ना वाइंड अप हो गई है, तो ये समझना कि वो कंपनी बंद हो चुकी है, ठीक है दोस्तों। अब उसके बाद देखो यार, समझो ये कंपनी बंद हो गई, तो एक बच्चा रो रहा है सर अब क्या करूं, अब मेरे से वो लोग पैसे पैसे वसूलने आएंगे। नहीं, कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है। आपका जो वैल्यू बनता था, आपने जो शेयर लिया था कितने में लिया था, दस, आपने कितने दिए छह, अब आपको बचे कितने देने के, चार।
कंपनी कितना भी नुकसान कर दे, कितना भी करोड़ों का लॉस कर दे, आप पता है कितने दोगे? सिर्फ और सिर्फ चार रुपए, सिर्फ चार। क्योंकि क्यों? कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स। तुम्हारे कंपनी में सिर्फ दस रुपए का हक था, जिस हक में आपने सिर्फ छह रुपए दिए हैं, बाकी के चार बचे, लेकिन दोगे ना, बस कंपनी वाले आएंगे, जो भी बैंक वाले लोन जिसने लिया था कंपनी से आएंगे, आपका कॉलर पकड़ेंगे, बोलेंगे देख तेरी कंपनी तो मुझे पैसे नहीं दिए, अब सारे पैसे मैं तेरे से बस लूंगी क्योंकि तू कंपनी का मेंबर है। आप पता है क्या करना, अरे दूर हट दूर हट, कैसे दूं मैं तेरे को सारे पैसे, मेरा हक सिर्फ दस रुपए का है, उस दस रुपए के हक में भी मैंने छह रुपए तो तुम्हें दे दिए, अब पता है कितने दूंगा, सिर्फ चार। हाँ, वो बैंक वाला जाएगा रो रो के, लेकिन तुम होगे हंसे रहोगे तुम, क्योंकि यार तुमने तो सिर्फ चार रुपए देना पड़ा ना। ठीक है दोस्तों, ये था यार दोस्तों कंसेप्ट किसका, कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स। अरे बच्चा सो गया क्या वहां पे, क्या पढ़ रहे हैं हम, कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स। ठीक है, आओ एक और कंसेप्ट समझते हैं। ये कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी। यार मुझे ना यार ये वाला कंसेप्ट बहुत सही लगता है, पता नहीं मतलब मेरे को ये पढ़ाने को बहुत मजा आता है, मैंने अपने दोस्तों को भी बताया था ना, बहुत खुश खुश होकर पता पढ़ाता था मैं। अब देखो यार दोस्तों, ये कंपनी है, एक बच्चा कह रहा है सर इसका पार्ट तो मैं बनूंगा, ठीक है मेरे दोस्त बन जाए यार, लेकिन ये कंपनी तो शेयर ही नहीं दे रही है, अब कैसे बनेगा? वो बच्चा कह रहा है सर यार क्या बात कर दी आपने, मेरे को इस कंपनी का पार्ट बनने का है और पार्ट तो मैं शेयर खरीद के ही बन सकता हूँ ना। नहीं, ये कंपनी कैसी होती है ना, ये आपसे एक पेपर साइन करवाएगी, आपको बता देगी, आपके साथ एक एग्रीमेंट करेगी, आपके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करेगी कि दोस्त जब हम पैसे मंगाएंगे ना, कब मंगाएंगे, जब एक ऐसा इवेंट हो या फिर जब हमारी कंपनी बंद हो रही हो, हम आपको सिर्फ तभी पैसे देने को बुलाएंगे, नहीं तो आप मत आना, आप इंजॉय करो घर पे बैठ के। ठीक है, ये लोग ने क्या किया, आपको शेयर्स इशू नहीं किए, ये लोग ने आपको एक पेपर दिया, वो paper as a guarantee work करता है। और आप देखिए जब ये कंपनी समझो एक दिन ऐसा आता है, ये भाई साहब देखिए यहाँ पे क्या लिखा मैंने, शेयर मे और may not have, company may not have share capital, मतलब वो लोग शेयर इशू नहीं करे, ऐसा भी हो सकता है। कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, समझिए जो कंपनी ना यार दोस्तों ये बंद हो गई, तुम्हें अब तुमने इस कंपनी के मेंबर थे ना यार, तुमने गारंटी दी थी कि जब दोस्त मेरे भाई जब तेरी कंपनी बंद होगी ना, मैं दौड़े दौड़े आऊंगा और तुझे जितना मैंने गारंटी दिया उतना गारंटी वाला अमाउंट दूंगा, बस हो गया कंसेप्ट खत्म। यही है कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, तुमने जितने की गारंटी दी तुम्हें बस उतना ही पैसा देना है। कोई बच्चा कह रहा है सर मैं तो सिर्फ दस रुपए की गारंटी दूंगा, ठीक है मेरे भाई, जब कंपनी बंद हो जाएगी ना तेरे को आना है, दस रुपए दे के जाना है। एक बच्चा कह रहा है सर पैसे की कमी नहीं है, मैं तो एक करोड़ रुपए दूंगा, ठीक है, आपने लिखा I guarantee this company for the sum of rupees one crore, और कंपनी हो गई भाई साहब बंद। अब आपको क्या करना है, अब वो बच्चा कह रहा है नहीं सर यार मैं तो ऐसे ही बोल रहा था एक करोड़ दूंगा, मेरे पास उतने पैसे नहीं है। नहीं, आपने गारंटी दी थी ना एक करोड़, अब दोगे। अब बैंक वाले पता है अगर आपके पास सिर्फ दस लाख ही है, अरे वो तो मैं मजाक में बोल दिया था एक करोड़, मेरे पास तो दस लाख ही है, पता है क्या करेगा बैंक वाला, जाएगा आपके पास, आपका घर का प्रॉपर्टी बेच के आएगा, लेकिन उसका एक करोड़ लेके जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने उतनी गारंटी दी थी। ठीक है, तो यहाँ पे ये वाला कंसेप्ट खत्म होता है। उसके बाद दोस्तों यार ये तो अगर मुझे बताना पड़ गया ना भाई साहब नाराज हो जाऊंगा तुम लोग से। अनलिमिटेड लाइबिलिटी, अरे किया ना हमने लेक्चर नंबर फोर्थ और फिफ्थ में समझा था फीचर्स में, उसमें एक पॉइंट था ना यार हर जगह अनलिमिटेड लाइबिलिटी वाला। किसका अनलिमिटेड लाइबिलिटी होता है? सोल ट्रेडर। और किसका होता है? पार्टनरशिप फर्म। याद है कि नहीं या भूल गए क्या है यार तुम लोग? अब अनलिमिटेड लाइबिलिटी जैसा ये कंपनी भी है दोस्तों। यहाँ पे क्या है यार, ये तो अब तुम्हें ड्राइंग देख के ही समझ गया होगा, देख कैसे रो रहा है बेचारा। क्यों पता है, ये ना इसने कंपनी में शेयर्स खरीदे थे और इस कंपनी जो है ना इसने बहुत लॉस किया भाई साहब। बैंक वाले आ गए, भाई तू पैसा निकाल मेरा, तेरी कंपनी डूबने वाली है, तू बंद कर दे कंपनी। कंपनी बोली यार अब कोई चारा भी नहीं है मेरे पास, मेरे को बंद होना ही पड़ेगा। तो कंपनी बंद तो हो गई है ना, लेकिन कंपनी के पास ना कुछ लोन बचे हुए थे और कंपनी के सारे प्रॉपर्टीज तो बेच दिए। अब बचे कौन? तुम लोग। अनलिमिटेड लाइबिलिटी हो ना, बैंक वाला आएगा तुम्हारे पास, अनलिमिटेड लाइबिलिटी ना भाई मेरे, आजा, कॉलर पकड़ेगा आपका, लाओ भाई पैसे निकालो। आप ऐसा नहीं बोलना यार मैं तो कंपनी में लगाया था ना, तो कंपनी का अनलिमिटेड लाइबिलिटी नहीं होता। जब आप पैसे लगाते हो ना दोस्तों, देखो यार एक और कंसेप्ट बताता हूँ, आप ये तो समझ रहे हो लेकिन आपको पता है, अब आप एक बच्चा कह रहा है सर हमें कैसे पता चलेगा कि कोई कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है, कोई कंपनी लिमिटेड बाय शेयर है। दोस्तों जब आप पैसे लगाते हो आपको वो लोग ना एक प्रोस्पेक्टस देते हैं। प्रोस्पेक्टस, वाह सर ने ये कैसी बात कर दी, वो आपको एक डॉक्यूमेंट देते हैं, उस डॉक्यूमेंट में कंपनी का सब कुछ लिखा रहता है कि ये कंपनी ये वाली बिजनेस में एंगेज होगी, इस कंपनी में इतना पैसे लगेंगे, इस कंपनी में आपको इतने वोटिंग पावर्स मिलेंगे, इस कंपनी ये ये तारीख तक बंद होगी, ये भी लिखा रहता है। तो आपको सब कुछ अच्छे से रीड करना है, तब आपको पैसे लगाने हैं, है ना। कोई बाद में ये आके नहीं कह सकता अरे शिट सर मैंने ना पता है क्या किया था, वो जो ऑफर डॉक्यूमेंट आया था जिसको प्रोस्पेक्टस कहते हैं, उस प्रोस्पेक्ट उस प्रोस्पेक्टस को मैंने अच्छे से पढ़ा नहीं, मेरे को बस पैसे लगाने थे, पैसे बहुत सारे थे तो लगा दिए, नहीं तो आप नुकसान भर तो अभी, है ना। तो आपको क्या है, कॉलर पकड़ेगा, आपका प्रॉपर्टी बेचेगा और पैसे लेके जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने पैसे लगाए थे अनलिमिटेड लाइबिलिटी वाली कंपनी में, ठीक है। अब यार कोई ऐसा जबरदस्ती नहीं है आपको, आपके पास ऑफर डॉक्यूमेंट आया अब तो मतलब पैसा लगाना ही पड़ेगा सर, नहीं नहीं नहीं, तुम्हारे इच्छा पे है वो, तुम्हारी कंसेंट पे है, बस तुम्हें पैसे लगाने से पहले सारे डॉक्यूमेंट्स अच्छे से पढ़ने होते हैं, ठीक है। तो चलो यार दोस्तों अब अपन चलते हैं अगले टॉपिक पे। तो यार दोस्तों आई होप यार अब तक तो आपको मजा आ रहा है, क्योंकि यार देखो ना हमने यहाँ तक टॉपिक को खत्म कर दिया है, अब बारी है आगे के टॉपिक्स को कंटिन्यू करने की। तो दोस्तों अभी अपन स्टार्ट करने वाले हैं on the basis of control, और उसके बाद ये टॉपिक्स छोटा सा बचा है, ये देखो यार तुम्हें दिख रहे इतने सारे टॉपिक्स, मतलब बहुत छोटे से, टेंशन ना लो, फटाफट समझते बहुत मजा आएगा। अब देखो यार इसके लिए मैंने आपको तुम्हारे ना एक डायग्राम के तरीके से समझाऊंगा। यहाँ पे दोस्तों अभी हम बात करने वाले, ये तो समझ लिया था, अभी हम बात करने वाले कंट्रोल के नजर से कि यार कंट्रोल की तरफ से भी क्या कोई टाइप्स ऑफ कंपनीज होती होगी, मतलब जिसका कुछ कंपनी में कंट्रोल हो, कैसा कंट्रोल हो, आओ सीखते ना यार। देखो दोस्तों अब मैं तुम्हें ये जो कंसेप्ट है कंट्रोल वाले टाइप्स के कंपनी का, इसको मैं आपको एक एग्जांपल के तरह से समझाऊंगा और आपको समझ जाएगा, बस ध्यान दो। जैसे देखो यार दोस्तों मजा आने वाले, ध्यान दो यहाँ पे, ये कंपनी बी है, ये कंपनी सी है, ये कंपनी ए है, ठीक है। अब ये जो दोस्तों कंपनी बी है ना, ये क्या किया है, इसे ना सी का 51% तक पावर ले लिया है। एक बच्चा कह रहा है सर पावर कैसे लेंगे? ऑब्वियसली अगर तुम्हारे पास 51% का इन्वेस्टमेंट होगा कंपनी में, यानी कि तुम्हारे पास 51% तक की पावर भी तो हुई, जितना आपने पैसे दिया उतना अपना पा, आपके पास पावर, यही तो कंसेप्ट होता है यार, है ना। तो अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये कंपनी ने सी में 51% तक का इन्वेस्टमेंट करा है, 51% तक की होल्डिंग तो असली ओनर असली कंट्रोल इनके पास ही हुआ ना, क्योंकि 51%, सर एक बच्चा कह रहा है सर 51% पे यहाँ पे कंट्रोल बी के पास कैसे आ जाएगा, कंपनी तो सी की है तो सी का कंट्रोल होना चाहिए ना, उसको बी क्यों कंट्रोल कर रही है? पहली बात क्योंकि वहां पे बी ने ना 51% का इन्वेस्टमेंट किया है, 51% का वोटिंग पावर है उनके पास। तो बच्चा कह रहा है सर वोटिंग की क्या जरूरत? देखो यार दोस्तों कैसा होता है ना, अभी कुछ कंपनी में डिसीजन लेने का है, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट सा डिसीजन है। अब वो डिसीजन के लिए क्या होता है ना, काफी बार ना मेजोरिटी का वोट वोटिंग चाहिए रहता है। जैसे कि मेजोरिटी कैसे होगी, 51% हाँ कहना चाहिए और 49% ना। अब यहाँ पे 51% पावर तो इनके पास ही है, अब भले ही पूरी सी कंपनी ही 49 हाँ कर दे तो कितना होगा, 49। इन द एंड डिसीजन कौन लेगा, ये लोग ना, बी। अब खत्म नहीं हुआ है, ये सेम जो है ना, सेम क्या कर रही है, सेम सिचुएशन यहाँ पे एक और तरीके से हो रहा है। अब जो ए कंपनी है ना भाई साहब, ये तो गजब आदमी, ए ने क्या किया, बी में 51% डाला है। ए के ए ने क्या किया, बी में 51% तक की वोटिंग पावर है। अब समझ रहे हो क्या हो रहा है यहाँ पे गेम। अब कोई बच्चा कह रहा है हाँ सर थोड़ा सा तो आइडिया लगा, क्यों? क्योंकि अगर बी जो है सी को कंट्रोल कर रहा है तो ए भी बी को कंट्रोल कर रहा है, फिर इनडायरेक्टली मतलब क्या हुआ, जो ए है ना ये बी एंड सी को दोनों को कंट्रोल कर रहा है। एक बच्चा कहता है नहीं सर नहीं समझा, ऐसे कैसे? देख कैसे, देख मेरे दोस्त, बी किसको कंट्रोल कर रहा है, सी को। अरे पर बी खुद अपने आप को कंट्रोल नहीं कर रहा है, बी को तो ए कंट्रोल कर रहा है ना। तो मास्टर कौन हुआ यहाँ पे, मास्टर हुआ हमारा ए। अब इनडायरेक्टली ऐसा भी कहा जाएगा ना, ये जो ए है ना ये बी एंड सी का बॉस है, क्योंकि ऑब्वियसली कंट्रोल पूरा वो ले रहा है, तो वो एक तरीके से हेड हो गया है ना। तो उस हेड को दोस्तों यहाँ पे यार मतलब होल्डर कहा जाता है, ठीक है, होल्डर, ए होल्डर है। और उस देखो इसको रीड पता है कैसे करोगे, देखो यार यहाँ पे मैं लिख के रखा है तुम्हारे लिए इजी समझने के लिए, A is holding company of, मतलब ए के नीचे क्यों कौन कौन है, इसका मतलब ये होता है कौन कौन है दोस्तों, बी एंड सी। अब यही B and C are the subsidiaries of A, समझे कंसेप्ट? देखो यार बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है, थोड़ा सा डिफिकल्टी है इसमें, लेकिन तुम्हारी भी गलती नहीं है, तुम्हें भी सिर्फ एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया है, और जब तुम आगे बड़े होते जाओगे तो तुम्हें और अच्छी अंडरस्टैंडिंग आएगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सिर्फ खेल है वोटिंग पावर का, 51% जिसके पास, देखो ना इन द एंड सी का डिसीजन कौन ले रहा है, बी का। वाई? पहले अपने आप को पूछो क्यों, क्योंकि उसके पास 51% तक की पावर है। अब same in the case of A, बी का डिसीजन खुद बी नहीं ले रहा है, उसका डिसीजन कौन ले रहा है, उसका डिसीजन ए ले रहा है, क्योंकि ए बी में होल्ड करता है कितना, 51% of power. And I hope यार दोस्तों यहाँ पे आपका कंट्रोल का ये हमारा सब्सिडरी और होल्डिंग कंपनी वाला कंसेप्ट है वो आपको थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा, नहीं हुआ होगा वापस देखो, रीड करो, थोड़ी समझने की कोशिश करो, तुम्हें भी समझ जाएगा। तुम्हें सिर्फ इतना सा ही है, तो थोड़ी डिफिकल्टी होती है हमें भी बताने को कि यार इतना सा इतना बड़ा कंसेप्ट है, इसको इतना सा बताना है तो कैसे बताए, बस वही वही वाला सिस्टम हो रहा है अभी हमारा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे गवर्नमेंट कंपनी, यार ये तो समझाने की मतलब जरूरत ही नहीं पड़ती। एक कंपनी है, उसको आप गवर्नमेंट की कब कहते हो, जब उसमें गवर्नमेंट ने इन्वेस्टमेंट करा है। सर कितना मिनिमम इन्वेस्टमेंट चाहिए, 51% मिनिमम इन्वेस्टमेंट चाहिए। सर एक बच्चा कह रहा है सर 51% ही क्यों आ रहा है कब से? अरे दोस्त डिसीजन लेने का है, डिसीजन में मेजोरिटी चाहिए ना, तो मेजोरिटी कब मिलेगी, 50-50 पे नहीं ना, मेजोरिटी तो 51 पे मिलेगी। अगर 51 हुआ तो इन द एंड पावर तो उसका ही हुआ ना यार, तो बस वहां पे। पर एक गवर्नमेंट कंपनी, हम गवर्नमेंट कंपनी कब कहेंगे, जब वहां पे जो पैसे की इन्वेस्टमेंट है वो 51% तो है ही मैंडेटरी क्राइटेरिया, उसके बाद उसमें जो पैसा लगा है ना वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आया है या फिर स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से आया है या फिर सेंट्रल की तरफ से आधा, स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से आधा, उसको गवर्नमेंट कंपनी कहा जाएगा। एक तुम्हारे मन में एक डाउट आएगा, सर ये कंपनी है, यहाँ पे 51% चलो आ गया, इन सबने दे दिया, गवर्नमेंट ने भी दे दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी दे दिया, लेकिन दोस्तों 49% जो है ना ये हम पब्लिक ने दिया, नॉर्मल नॉर्मल पब्लिक्स ने भाई, तो क्या ये कौन सी कंपनी कहलाएगी बताओ, तुम लोग बताओ। अगर ऑब्वियसली गवर्नमेंट कंपनी कहलाएगी, क्यों? बात घूम फिर के वही आ गई ना, 51%, 51% मतलब मेजोरिटी डिसीजन किसके कंट्रोल में है, गवर्नमेंट के, तो गवर्नमेंट हुई ना यार, ठीक है। चलो दोस्तों आई होप आपको ये वाला कंसेप्ट भी समझ रहा है। देखा अब कितने कंसेप्ट फटाफट जा रहे हैं, बस यार इजी सा है, अपन मजा है यार, तुम टेंशन ना लो, तुम्हारा भाई है ना यार, तुम्हें सब सिखाएगा। उसके बाद दोस्तों देखो यार फॉरेन कंपनी, ये तो यार सबसे चिंदी टॉपिक है फॉरेन कंपनी। अगर कोई कंपनी है, एक कंपनी वो ना यूएसए में थी भाई, यूएसए में एकदम सक्सेसफुल कंपनी, भाई साहब क्या ही कमा रही है यूएसए में। उन्होंने सोचा यार क्यों ना हम इंडिया जाए और इंडिया में हमारी कंपनी का एक ब्रांच खोल देते। तो ये लोग आए यहाँ, इन लोग ने ना यार इंडिया में एक कंपनी खोल दी। मतलब कि दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है, एक कंपनी है जो कि असल में तो फॉरेन की है, लेकिन उसका एक ब्रांच ऑफिस, कोई ऑफिस इंडिया में है, सो दैट वो इंडिया में बिजनेस करे, पर इनका मेन हेड ऑफिस कहाँ पे है, यूएसए में ना। तो ये क्या हुआ, फॉरेन कंपनी, बस कंसेप्ट खत्म, इजी। चलो अभी बस इतना सा खत्म करना है और हो गया यार, लेसन नंबर टू भी हो गया। देखो यार हंसते कूदते हमने लेसन नंबर टू भी खत्म कर दिया sp का। भाई साहब क्या ही पढ़ रहे हो तुम लोग, रिवाइज करना है, ऐसा नहीं एक बार देखा हो गया, नहीं नहीं वापस देखो। अब ये ये मेरे को बहुत पसंद है, dormant company section 455 of the company act 2013, मतलब याद था तो इसलिए झाड़ दिया थोड़ा। देखो अब जैसे ये कंपनी है।
इसमें ना क्या हो रहा है कंपनी में, एक कंपनी तो आपने खोल दी, लेकिन इसमें ना दोस्तों दो साल से ना कुछ काम हुआ। काम कैसे सर, ना कि दो साल से कोई भी अकाउंटिंग ट्रांजेक्शन नहीं हुआ, और तुमने ना जो अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन होता है साल भर के एंड में आपको गवर्नमेंट को फाइलिंग करनी पड़ती है ना कि गवर्नमेंट जी देखिए हमने साल भर में इतना इनकम कमाया, लेकिन इन्होंने ना ना तो कोई अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन की, ना ही दो साल मिनिमम टू ईयर्स से ना ही इनने गवर्नमेंट को कुछ अपडेट दिया, तो इस कंपनी को हम डॉर्मेंट कंपनी कहते हैं। वो एक बच्चा कह रहा है सर डॉर्मेंट कंपनी, लोग डॉर्मेंट कंपनी क्यों ही खोलते होंगे? देखो यार कैसा होता ना, अब समझो आपके पास एक प्लान है, एक आइडिया है, आपने ना क्या किया, यहाँ पे एक प्रॉपर्टी खरीद के रख ली और उसको कंपनी एज ए रजिस्टर्ड भी करा लिया, क्योंकि आपको पता है रजिस्ट्रेशन कराने में ना बहुत टाइम लगता है। आपको क्या लगता है एक पेन लिया, बुक लिया, फाइल भर दिया, फॉर्म भर दिया, हो गया? नहीं, बहुत लंबा समय लगता है, काफी काम तो बहुत टाइम लगता है। गवर्नमेंट आपके पूरे फाइल्स को अच्छे से चेक करते हैं। तो लोग क्या करते हैं ना, कुछ काम पहले से स्टार्ट कर देते हैं, उनको पता है यार देख तेरा भाई जो है ना कंपनी तो खोलने वाला है, तो क्यों ना कंपनी अभी से ही खोल के रख दूँ। तो वो लोग पहले अपने आप को डॉर्मेंट कंपनी करवा देते, कन्वर्ट कर देते और बस फिर ऐसा काम करते हैं कि उनको हम डॉर्मेंट कंसिडर करते हैं। और लेकिन अब बच्चा कह रहा है सर अगर इस पर्सन को जिसकी डॉर्मेंट कंपनी है क्या इसको वापस पब्लिक में आना है, क्या वो आ सकता है? जी हाँ दोस्तों आ सकता है। उसको बस क्या करना है, गवर्नमेंट के पास जाना है। गवर्नमेंट कौन, यहाँ पे मैं किसकी बात कर रहा हूँ, आरओसी, रजिस्टर ऑफ कंपनीज। इनको हमने काम सौंपा सौंपा दिया गया है कि यार जितनी भी कंपनीज का रजिस्ट्रेशन होगा, आप कंपनीज के मालिक हो, कंपनीज के लिए आप गॉड हो। कौन गॉड है? आरओसी, रजिस्टर ऑफ कंपनीज। जैसा रजिस्टर ऑफ कंपनीज कहेगा वैसा ही इन सारी कंपनीज को करना पड़ता है, ठीक है। मतलब बहुत बड़ा कंसेप्ट है यार, एक बहुत बड़ी गेम चल रही है यहाँ पे कंपनीज की। अब छोटे नहीं हो, बहुत कुछ सीखना है अभी लाइफ में, बस वो वाला समय आ चुका है अब तुम्हारा, और मजा आएगा यार। बहुत इंटरेस्टिंग सा कंसेप्ट है, ऐसा भी नहीं तुम्हें बोर हो रहा है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है ना। डे टू डे लाइफ में क्या होता है वो जानने को मिल रहा है। अब कहीं एक बच्चा यहाँ पे इसमें काम करेगा, देखो लिस्टेड कंपनी में काम करेगा, स्मॉल कंपनी में, जिसमें भी काम करो कंपनी तो कंपनी होती है ना यार। चलो अब देखो दोस्तों लिस्टेड कंपनी कोई कंपनी है, अब तुमने पता है शेयर मार्केट वाला सीन, तुम तुम्हें जितने बच्चे हैं यहाँ पे, कोई बच्चा अगर शेयर खरीदता है या उसने देखा है कि उसका फ्रेंड जो है कंपनी का शेयर खरीदता है या उसके पेरेंट्स कंपनी का शेयर खरीदते हैं, वो कैसे खरीद पाते होंगे सर? और खासकर सिर्फ वही कंपनी से क्यों खरीद पाते हैं? ऐसे कितनी सारी कंपनीज है, वो कंपनी का शेयर क्यों नहीं आता? पहली बात इसके लिए नहीं आता क्योंकि वो सेबी के पास रजिस्टर्ड नहीं है, बस खत्म कंसेप्ट। तो सेबी क्या है? Security exchange board of India. जो सेबी है ना दोस्तों, हमारी जितने भी वर्ल्ड, हमारी इंडिया में खासकर जितने भी स्टॉक ट्रेडिंग होती है, जितने भी पर्सन ट्रेडिंग करते हैं, जिनका भी डीमैट अकाउंट है, जो बच्चा फाइनेंशियल मार्केट में जाता है, मतलब शेयर मार्केट में जाता है, सबसे पहले पता है क्या करता है? अपने आप को सेबी के पास रजिस्टर कराता है। सेबी जो है अपने इंडिया में उनको एक रोल दिया गया है। रोल क्या है? जितने भी कंपनीज शेयर मार्केट की ट्रेडिंग में है, आपको उन सबका ड्यू डिलीजेंस करना है। ड्यू डिलीजेंस यानी कि उनके ऊपर नजर रखना है। तो अगर कोई शेयर मार्केट की कंपनीज अगर उनमें एंटर करता है तो उनमें गॉड कौन हुआ? सेबी तो हुआ ही, साथ ही साथ आरओसी भी। तुम्हें कंपनी एक्ट का तो फॉलो करना ही है, साथ ही साथ सेबी एक्ट को भी फॉलो करना है। अरे बहुत बड़ा कंसेप्ट है लॉ। लॉ सिर्फ एक लॉ आ गया, तुमने उस लॉ को फॉलो किया, ऐसा नहीं होता है। लॉ मतलब जितने लॉज है आपको सारे लॉज का ध्यान रखना है, ये होता है लॉ।
ठीक है। देखो यार पर्सनल रिस्पेक्ट है मेरी, खासकर लॉयर्स के लिए बहुत मेहनत लगता है, और जो भी कंपनी लॉ वगैरह करते हैं ना, बहुत रेस्पेक्ट है यार। मतलब लिटरली बता दो गाइस, हम जब पढ़ते हैं ना हालत खराब हो जाती है लॉस पढ़ने को, क्योंकि आपको याद भी रहना चाहिए, सेक्शंस भी याद रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपको सारे सेक्शंस याद रहना चाहिए, लेकिन जब आप सेक्शन कहते हो ना एक अच्छा इंपैक्ट पड़ता है। और आप जब आप पेपर में लिख के आते हो ना तो भाई साहब चेकर चेकर जो है ना आधा मार्क तो आपको ऐसे ही देगा। अब तुम कह रहे हो सर आधे मार्क से क्या होगा, तो दोस्तों आपको पता है जब आप प्रोफेशनल में जाओगे और जब आप एक एक मार्क से फेल होगे ना, तब वो वहाँ पे पता चलेगा कि हाफ मार्क की वैल्यू। अभी छोटे हो लेकिन यार एक एक मार्क इंपॉर्टेंट है, आप आज से समझ के चलो, ठीक है। अब देखो यार दोस्तों, अब यहाँ देखो स्मॉल कंपनी, एक कंपनी जिसको हम छोटी कंपनी कहते हैं। तो छोटी क्यों कहते हैं, उसका स्ट्रक्चर छोटा होता है क्या? नहीं, हम कंपनी को छोटी इसलिए कहते हैं क्योंकि उसका जो पेड अप शेयर कैपिटल है वो ना 50 लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए, और जो उसकी साल भर की प्रॉफिट एंड अर्न होगा जिसको हम टर्नओवर कहते हैं वो 2 करोड़ से अगर ज्यादा नहीं हुआ तो ऐसी कंपनी को हम स्मॉल कंपनी कहते हैं। कंसेप्ट यहाँ पे खत्म हो गया। लेकिन दोस्तों अब तुम्हारे मन में ख्याल होगा कि यार सर ये जो 50 लाख है अगर इससे ज्यादा ऊपर हुआ तो, तो क्या होगा? तो जो कंपनी है ना वो एक पब्लिक कंपनी में या फिर कोई भी कंपनी में उसके रूल्स एंड रेगुलेशन देखने पड़ते हैं, उसमें कन्वर्ट हो जाती है। ये तुम्हारा ध्यान का नहीं है, तुम्हारे सिलेबस का नहीं है, लेकिन एक आइडिया लेके रखो। और दोस्तों अब यहाँ ध्यान रखो, ये जो 50 लाख की लिमिट है ना, ये मैंने तुम्हारे मटेरियल में देखी, अब एक्चुअली जो ये लिमिट है ना चेंज हो चुकी है। तो यहाँ पे ना एक्चुअली 2 करोड़ और यहाँ पे 20 करोड़ है, मतलब ये तो मैंने पढ़ा है। अब तुम्हारे बुक में तुम्हें क्या रेफर करना है वो एक बार तुम्हें आपके प्रोफेसर से, आपके कॉलेज वालों से पूछना पड़ेगा। कोई टेंशन की बात नहीं, सिर्फ एक अमाउंट चेंज होने वाला है यार। कंसेप्ट तो समझ गए ना, कितना सो ईजी है। अगर किसी कंपनी का पेड अप शेयर कैपिटल इस वैल्यू से कम हुआ होना चाहिए और इस वैल्यू से कम होना चाहिए टर्नओवर वाली, तो अब हम उसको स्मॉल कंपनी कहते हैं। बस कंसेप्ट खत्म, इतना ही है भाई। उसके बाद दोस्तों एसोसिएट कंपनी। सर एक कंपनी को हम एसोसिएट पता है कब कहेंगे? जब यहाँ पे जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मतलब समझे ना, जो कंपनी का डिसीजंस लेते हैं, है ना, कौन होते हैं ये लोग? शेयर होल्डर ही होते हैं। शेयर होल्डर ने अपने एक रिप्रेजेंटेटिव इकट्ठा किया है। हम देखो कैसा होता है ना, हम क्लास का मॉनिटर बनाते हैं, मॉनिटर क्या करता है ना, जो भी मस्ती करेगा टीचर को जाके बोल देता है। तो बस डायरेक्टर क्या करता है, हमने हम सारे शेयर होल्डर्स ने मिलकर अपने में ही एक डायरेक्टर बनाया, यार तू बड़ा अच्छा काम करेगा, तू ना हमारे फायदे के लिए काम करना, बस ये वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है। क्योंकि यार सारे स्टूडेंट्स मतलब सारे मेंबर्स तो कंपनी के आके काम नहीं कर सकते ना, इतना तो यार इतने सारे लोग आ जाएंगे तो काम नहीं होगा, बातें होगी। तो यही है कि एक हम हमारे अपने ही सब बीच में एक सबसे टैलेंटेड इंसान को उठाते हैं, हम उसको डायरेक्टर बनाते हैं, हम उसको ये पोजीशन देते हैं कि यार हमें पूरी उम्मीद है तू कंपनी के बेनिफिट के लिए काम करेगा और हम सबको एक अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न करके देगा। ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की ड्यूटी होती है, इतना तो तुम समझ रहे हो। ये हमने कब सीखा था यार, स्टार्ट में ही तो सीखा था लेक्चर के, क्या कर रहे हो, नहीं याद है वापस देखो, रीड कर लो, पूरा याद आएगा, ठीक है दोस्तों। अब देखो यार कैसा है ना, समझो कोई कंपनी है, उस कंपनी ने ये कंपनी में ट्वेंटी परसेंट का जो वोटिंग पावर है ना वो खरीद लिया, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट। एक बच्चा कह रहा है सर ट्वेंटी परसेंट तो बहुत कम होता है ना, नहीं मेरे भाई, यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट ऐसा भी होगा कि ट्वेंटी करोड़, या ऐसा भी होगा कि टू हंड्रेड करोड़, या ऐसा भी होगा कि टू थाउजेंड करोड़। वो पर्सन है, परसेंट लिखा है मैंने वहां पे, अमाउंट नहीं, ठीक है। अब परसेंट आपको पता है वन परसेंट भी कई कई कंपनी में तो एक हजार करोड़ के बराबर होता है, और दस दस हजार करोड़ तक की तो टर्नओवर होती है। हाँ भाई इतना पैसा है, <laughs> मेरे को भी नहीं मालूम था, बट इतना पैसा होता है, सही में होता है, ठीक है। अब देखो यार यहाँ पे कोई कंपनी है, उनने यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट तक की वोटिंग पावर खरीदी। अब कैसा है ना, तुमने ट्वेंटी वन, ट्वेंटी परसेंट की पावर खरीदा ना, अब तुम्हारे पास एक सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है, मतलब कि समझो ये कंपनी है ना कोई डिसीजन ले रही है, ठीक है, कोई डिसीजन ले रही है। अब तुम जाओगे बोला कि नहीं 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 ये सही नहीं है यार, अब कंपनी वाले आप कौन होते हो बोलने वाले, पहली बात तो ये मेरे पास बीस परसेंट है तो मेरे पास बोलने का हक है, एक सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस आ जाता है। आप कंपनी के डिसीजंस में अड़चन डाल सकते हो, आप कंपनी के डिसीजन पे मेहनत मदद कर सकते हो। एक बच्चा कह रहा है सर मैं जिस कंपनी का पार्ट हूँ ट्वेंटी परसेंट है तो मतलब मुझे प्रॉफिट तो मिलेगा, मैं उस कंपनी में एक फ्रॉड वाला काम क्यों करूँ? ऑब्वियसली ना यार, कौन ही करेगा, आपके पास ट्वेंटी परसेंट है, कंपनी के फायदे में यूज करो, इन द एंड प्रॉफिट तो तुम्हें ही मिलेगा ना, बस वही कंसेप्ट है। एसोसिएट कंपनी तुम्हारे पास यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट की पावर है, कोई भी डिसीजन हो तो मे बी ऐसा देखो इतना रखना, मेजोरिटी पे बेसिस पे डिसीजंस होते हैं खास ज्यादातर ज्यादातर, या फिर ऐसे एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिसीजंस होते हैं जहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट की वोटिंग पावर चाहिए रहती है। तो समझो यार सेवेंटी फाइव परसेंट समझो, अब यहाँ पे हम समझने की कोशिश करेंगे दोस्तों, कैसा था ना, सेवेंटी फाइव परसेंट की वोटिंग पावर चाहिए थी, ट्वेंटी परसेंट तो इस पे ना, तो वो लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसको आएंगे समझाने, यार प्लीज वोट कर देना यार, तो मतलब देखा तुम्हारा पावर है, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है, तुम्हारे हाँ और ना के बीच में एक डिसीजन डिपेंड करेगा, क्योंकि यार तुम्हारे पास सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है, तुम्हें तुम्हें पूछकर ही कोई डिसीजन लिया जाएगा, ये वैसे वाली बात हो जाती है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे कंपनी नॉट फॉर प्रॉफिट, अब ये तो यार देखो उस दिन कोई बच्चे कह रहे थे सर मैं तो कंपनी खोलूंगा और लोगों की भलाई करूंगा, तो ठीक है ना, खोल सेक्शन एट कंपनी, इसको रीड कैसे करोगे, कंपनी नॉट फॉर प्रॉफिट ना ऐसा, ठीक है, मतलब यहाँ पे आपके बुक में वही दे रखा है, आपके टेक्स्ट में जो भी मतलब आप मटेरियल यूज करने वाले हो। और इसका जो सेक्शन है सेक्शन एट है, सेक्शन एट। और अब तुम देखो यार दोस्तों, तुम एक चीज बताता हूँ, अगर तुम गूगल पे जाओगे सेक्शन एट ऑफ कंपनीज एक्ट ट्वेंटी थर्टीन लिखोगे ना तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन आपको शो कर जाएगा। तो ये सेक्शन इतने इजीली, इसके लिए सेक्शन दिया जाता है कि आप इजीली रेफर कर पाओ गूगल से, है ना। तो यार देखो देखो यार दोस्तों, मतलब ये वीडियो काफी लंबी होगी, मैं समझता हूँ, आप चाहो तो थोड़ा सा एक ब्रेक लेके इस वीडियो को देख सकते हो, दो मिनट का ब्रेक, उससे ज्यादा नहीं है। अब दोस्तों यार देखो यार, अगर आप ये वीडियो एक बार देखते हो तो मे भी आपको बहुत अच्छे से समझ जाएगा, लेकिन ये तो यार चैनल पर रहने वाला है, तो ये आपकी ड्यूटी है, आप इसको दो से तीन बार देखो, जैसे जब फ्री होते हो तब देखो, लेकिन देखना आपकी ड्यूटी है, क्योंकि यार दोस्तों ये वीडियो में जितनी नॉलेज है ना, बहुत काम किए, आपके दिमाग में एक आइडिया बैठ चुका है कि एक कंपनी का सिस्टम होता कैसा है, कंपनी कितने टाइप्स की होती है और कुछ कंपनी को हमें कैसे डिफाइन करना है, मतलब उसके मेंबर्स के हिसाब से हमें कंपनी को जानना है, उसके कंट्रोल के हिसाब से जानना है। एक गवर्नमेंट कंपनी क्या होती है वो सीखा तुमने, और कंपनी क्या होती है ऑब्वियसली वो भी सीखा। और देखो स्टार्ट स्टार्ट करो, लेसन का स्टार्ट याद करो, हमने वहाँ पे फीचर्स देखे थे किसके, सोल ट्रेडिंग कंसर्न के, पार्टनरशिप के, और लेक्चर नंबर सिक्स को यहाँ पे हमने एंड करा था, है ना। अभी अपन एंड करने वाले दोस्तों। और देखो यहाँ पे दोस्तों हमने लेसन नंबर टू को भी यहाँ पे हमने एंड कर दिया। और जो भी मेरे ओसी वाले बच्चे हैं आपको तो देखना ही है ये भी, अगर आप sp के हो, ठीक है, ऐसा नहीं कि यार सर मैं तो sp का हूँ लेकिन sp बाद में देखूंगा, नहीं मेरे भाई। और यार चलो यार फिर इस सिलेबस ये वाले जो लेसन है इसको भी एंड करते हैं। हमने बहुत अच्छे से ये लेसन को खत्म करा है एंड आई होप यार ये लेसन से बहुत मार्क्स आते हैं, क्वेश्चन में बहुत क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, तो तैयार हो जाओ, ये लेसन में तुम्हें अच्छा स्कोर करना है। बच्चों को काफी डिफिकल्टी होती है लेसन में पढ़ाई करने को, क्योंकि उनको कंसेप्ट नहीं पता है। हार्ड कंसेप्ट है यार ये, ईजी कंसेप्ट नहीं है। हमको भी बहुत टाइम लगा था जब हम आपके एज में थे, और हमें जब हमारे एज में ये सब आता है ना, हमें अभी भी डिफिकल्टी होती है क्योंकि ये बहुत वाइडर कंसेप्ट है। फिर भी अगर तुम्हें एक अच्छा सा आइडिया है, तुम सोचो अब तुम एग्जाम में लिख के आ रहे हो, तुम्हारे सर कितने इंप्रेस हो जाएंगे, जो भी चेकर है तुम्हारा। बस वही है यार, हमें मेन तो चेकर को भी इंप्रेस करना है, मार्क्स भी तो लाने हैं, सिर्फ नॉलेज तो गेन करना ही है, साथ ही साथ मार्क्स भी लाने हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलो यार दोस्तों आज के इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही है ना। आई होप आपने काफी इंजॉय करा, आप बोर नहीं हुए लेक्चर देखते वक्त, आपने कुछ नया सीख के गए यहाँ से। और जो भी यार यहाँ पे पहली बार आया तो आपको पता ही है यार, jrtutorials पे मतलब एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस आते हैं, हम एकदम दिन रात मेहनत करते हैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। और काफी यहाँ पे ज्यादा सर जो दिन भर मेहनत करते हैं सिर्फ आप लोग के लिए, आपने इतना प्यार दिया है भाई, तो हमें तो बताने की जरूरत नहीं। तो यार दोस्तों अब यहाँ पे आई होप आपने वीडियो एंड करते हैं अपन, मजा आया कि नहीं? कमेंट सेक्शन खुला है ना यार, कर दो। और तुम्हारा भाई को आप फॉलो कर सकते हो, अगर कोई भी डाउट है Instagram पे टेक्स्ट करो, राहुल सर को मैसेज मत करना जाके सर कॉमर्स का डाउट है, अरे राहुल सर ब्लॉक कर देंगे आपको, उनका ऑलरेडी बहुत काम है, मैं हूं ना कॉमर्स के लिए, मुझे टेक्स्ट करो, ठीक है। तो चलो फिर इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं, वापस देखनी वीडियो, ठीक है, बार बार नहीं कहूंगा, और इंतजार रहेगा तुम्हारे फीडबैक का, ठीक है। चलो दोस्तों मैं यहाँ पे एंड करता हूँ, तुम्हें और ज्यादा बोर नहीं करूंगा, चलता हूँ।